अब सेकंड क्वेश्चन देखिए, इन्होंने कहा चार सेंटीमीटर त्रिज्या के एक वृत्त पर छः सेंटीमीटर त्रिज्या के एक सकेंद्रीय वृत्त के किसी बिंदु से एक स्पर्श रेखा की रचना की, की लंबाई मापी है, परिकलन से इस माप की जांच की। Construct a tangent to a circle of radius 4 centimeter from a point on the concentric circle of radius 6 centimeter. Here its length. Also verify the measurement by actual calculation. बच्चों हमने क्या करना है, एक सिक्स सेंटीमीटर यहाँ, यहाँ पे सेंटीमीटर का एक circle ड्रा करना और उस सेंटर से सिक्स सेंटीमीटर का circle ड्रॉ करना। आपको मैं आपको चार से भी बना के दिखाऊँ एक स्पर्श रेखा। बच्चों आप यहाँ देख रहे हैं, अगर ये केंद्र ओ है और इसको मैं ए और बी ना, बस इतना काम है हमारा, हम इसको ओ बता देते हैं, ये छः सेंटीमीटर है और यहाँ से हम ओ एल एक परपेंडिकुलर लेते हैं, ये चार सेंटीमीटर। हम ए एल कैसे निकालेंगे, ये नाइन्टी का है, मतलब ट्रायंगल ओ ए एल ये कितनी आ जाएगी, ट्रायंगल ओ ए एल में देखिए हमारे पास ओ ए जो है वो क्या हो गया, कर्ण हो जाएगा, हाइपोटेन्यूज जिसे बोलते हैं, ये परपेंडिकुलर और ये बेस है। हमने ट्रायंगल ओ ए एल में ए एल फाइंड आउट करना है, तो ए एल क्या आएगा हमारे पास, ए का स्क्वायर माइनस एल का स्क्वायर, और ओ ए है सिक्स और ओ एल है फोर, क्या आएगा thirty six minus six under root, और कैलकुलेट करके आएगा अंडर रूट ट्वेंटी। अगर अंडर रूट ट्वेंटी के हम फैक्टर बनाए तो क्या बनेंगे, under root five. Under root five लगभग लगभग टू पॉइंट फोर फाइव या समथिंग होता है, तो मैं इसको टू पॉइंट टू फाइव ले लेता हूँ, पॉइंट फाइव। और ए बी कितना आ जाएगा मेरे पास, twice of A L, two into four point five के लगभग नाइन। ये आपके पास एट पॉइंट नाइन या नाइन, तो ये हमारा आंसर सही होगा। ठीक है, ये बना के देख लेते हैं। देखिए
अब हम चार सेंटीमीटर का यहाँ पर एक वृत्त खींचते हैं। देखिए उन्होंने सकेंद्रीय बोला है तो छः सेंटीमीटर का वृत्त भी इसी केंद्र से हमने खींचना है। हमने ये एक छः सेंटीमीटर प्रकार खोलकर और एक वृत्त और बनाया। अब ये दो सकेंद्रीय वृत्त हो गए हमारे पास। अब इस वृत्त की हमने एक स्पर्श रेखा खींचनी है। क्या करना है, इसकी एक स्पर्श रेखा खींचते हैं। देखिए इसका नाम हम ए बी दे देते हैं और केंद्र हमारे पास ओ दिया है। वैसे तो हमें यहाँ पर एक ओ ए को मिलाकर ये छः सेंटीमीटर हमें दिया है और यहाँ से हम इसको, इसकी दूसरी जो त्रिज्या है छोटे वाली, छोटे वृत्त की, उसको हमने मिलाना है। इन्होंने कहा इसकी जांच कीजिए, हमने वेरिफिकेशन भी करनी है। देखिए क्या दिया है इन्होंने, ओ ए, अब यहीं पे लिख लेते हैं हम, ओ ए छः सेंटीमीटर और ओ एल चार सेंटीमीटर। अब ये हमारे पास यहाँ नब्बे डिग्री का कोण है बच्चों, तो हम ए एल कैसे निकाल सकते हैं। यहाँ पे देखिए A L is equal to O A square minus O L square. अब ओ ए स्क्वायर कितना है, सिक्स का स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर, और ये हमारे पास हो जाएगा छत्तीस और ये हो जाएगा सोलह और ये आ जाएगा हमारे पास अंडर रूट बीस। अब अगर अंडर रूट बीस के हम अगर बच्चों गुणनखंड करके करें तो ये क्या हो जाएगा, टू रूट फाइव और टू इंटू पॉइंट फाइव का हमारे पास वैल्यू होता है लगभग टू पॉइंट टू फाइव मान लेते हैं, टू फोर फाइव समथिंग होता है वैसे ये, और अंदाजन इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो इसको मेजर करके देख लेते हैं हम कि हमारे पास ए एल कितना आता है। बिल्कुल हमारा सही आ रहा बेटे, देखिए ये फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर आ रहा है और हमारी वेरिफिकेशन यहाँ कंप्लीट हो जाती है।